आज का वेबनार लंग स्केर फाउंडेशन एबं शहरी विकाश मंत्राले भारत सरकार तथा आग्रा स्मार्ट चती के तईयोग से संपन किया जा रहा है जिसमें प्रोफेसर डॉक्टर श्री अर्विन प्रोफेसर श्री बिलाल जो दोनों ही हैं आप दोनों ही वेदान्ता से संबंदित हैं एवं कोविट 19 से संबंदित जानकारी आज साजा करने के लिए उकस्तित हुए हैं जिससे कि आग्रा शहर की जनता एवं इस आखकारियों को स्मार्ट सिटी या भारत सरकार के अठकारियों को और तो सॉ स्मार्ट सिटीस वहां हैं उन सभी के जानकारी के लिए कि किस तरीके से बचाव किया जा सकता है किस तरीके से रह सकते हैं एवन कोविड-19 के उप्यार के उपरां क्या-क्या साथानी हम लोगों को बरतनी चाहिए उस सभी के बारे में आज हम लोगों का ग्यान वर्दन करेंगे कि अब मैं मान्य महापवर मोदे से अनुरोध करूँगा कि वह अपना कुछ दोशक्त हैं जिसके उपरां डॉक्टर्स अपनी बात को एक प्रिजेंटेशन के माद्यम से हम लोगों को समझा सके आज इस मेमिनार के माद्यम से इस माशिटी के जितने की हमारे आधिकारी कर जो कि अधिके जुड़े हुए सभी शदस्तों का कि उन्होंने जो देश के अंदर करूनम हमारी इस तेजी के साथ दूसरे खेज में आई है वह हम सब किसी देशिपी हुई नहीं है पहला जो फेज था और दूसरे जो फेज उसमें अंतर रहा पहला फेज जो आया उसमें जो म और जिनकी मुर्थ्यू हुई ओर साथ बर्स के आसपास के लोग उसकी चपरेट में आये लेकिन जो दूसरा फेज आया इसमें बहुत हमारे नौजमान जिनकी आयू 25 बर्स और 30 बर्स और 35 बर्स के भी रहे वह भी चपरेट में और उसकरोना ने उनको भी अपने उसमें ल सब्सक्राइव और उसमें जो सकते हैं भारत सरकार और राज्य सरकारों के दवारा किया जा रहा है और हमारे सेолे के साथ उस्त्र पदेश में करोणा को खुड्य को आर। सब्सक्राइब गज़ारों कि और जिसकार से लखनु में भी पांच यार के स्रतिदिन करोना के आ रहे थे नौसों के स्रतिदिन आ रहे हैं घटकर अगरा मैं नौसों के इस्तान पर रहे गए और लखनु में बहुत तेजी से कम हुए और जुटी संख्या राइथों के आसपास की हो गई है और इस पी इसमें हमारे आगरा के सभी अधिकारीयों ने मिलकर राज्य सरकार के कंदे से कंदा मिला कर साथ देकर और अपनी जांग पर खेल कर यह काम किया है मैं ऐसे भारत में और भारत के और डॉक्टर्स ने यूँ काम किया है उनका मैं अबरेंदन और श्वागत करता हूं आने वाला जो सीसा फेष है जो बच्चों के बारे में बताया जा रहा है कि उसको बच्चों के लिए ज्यादा दिक्कत की बात रहने बाली आए उत को भी हम इसको भी लगने का काम करेंगे करेंगे और पूरा देश जब एक होता है तो कोई भी लडाई बहुत आसान हो जाती है और मुझे लगता है जिस परकार की इस लडाई में तभी देश्वासियों ने नागरिकों ने सरकार का साथ दिया है उससे तीज़े फेस को भी हम विज़ा आशिल करेंगे और करोना नाम कि महामारी को इस देश से नश्ट करने का काम हम लोग करेंगे है अब मैं डॉक्टर अर्विन कुमार्दी से अन्रोद करूंगा कि वह अपना प्रेजेंटेशन देने का सकता है डॉक्टर अर्विन कुमार्दी अप्रेजेशन दिख रहा है ना दिख रहा है अर्मेरी बॉइस क्लियर जी क्लियर है अब ही तो आम यह टेस्टिंग कर रहे हैं ना नहीं इस इस लाइव अप्लाइव ना सब्सक्राइव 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 में तब तक मैं बिलाल बनास अश्फ मैं अग्टर्स एक प्रोजेक्ट के लोगों कुछ और अर्ड रहे बहुत बहुत शुक्र गजार हूं कि उन्होंने हमें यह उपपरचुनिटी दी है कि हम इस बीमारी जो कि सेकंड वेव हैं उसके बारे में कुछ बात करें यह सेकंड वेव जैसा कि सब्सक्राइब बहुत डिफरेंट है पिछली बार से और इसने कई चीजों को एफेक्ट कि से जादा है और दे शियर नंबर जो केसिस का है वो बहुत जादा हुआ है इस बार उसके कारण न्यू वेरियंट के विज़े से भी हो सकता है और प्लस चुकि कुछ एटिपिकल सिंटम्स भी जादा आए हैं उसके कारण वर्ष लोगों ने इसको थोड़ा देर में आइड को प्लस इसके बाद हम कुछ ऐसी बाते करेंगे जिनमें घर पर रहकर के कैसे इलाज करना चाहिए और आगे की प्रक्रिया क्या होनी चाहिए कोविट से रिकवर होने के लिए तो इन सबी बातों को करने के लिए मैं अपने कॉलीग प्रफेसर डॉक्र अर्विंद कुमार क को इन्वाइट करता हूं सर्थ प्लीज आप स्टार्ट करेंए प्लीज आप सब को मेरा साधर नमस्कार और आग्रा स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट मिनिस्ट्री ऑप आग्रा शेहर के समस अधिवाद निवाद की आप सब को मुझे और डॉक्तर बिलाल को करने की कि अपर्चनिटी दी ये स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के साथ जूढ करके हम यह नौनिच चेर करने हैं तो हमने सोचा कि इस पर जचक का नाम भी हम स्मार्ट ज्यान प्रोजेक्ट रखनें और इसकी शुरुबात आज आग्रा शेहर से वरी है तो अगले कुछ विरों में और ये प्रोग्म लंग केर फांडेशन की करपते हैं, लंग केर फांडेशन एक इंजियों है, जो हम लोगों ने स्टार्ट किया है, तो लंग से जोड़ी स्वास्थ संबंधी सूपनाओं को पब्लिक के साथ शेर करता है, और इस लंग से के लिए 30-30 मिनट में बहुत दिल भी चार जिल्दों को सच करेंगा, कोविड-19 से हम बठें कैसे, क्योंकि आज भी हमारे देश में 3,500,000 से उपर इसे फॉर डे आ रहे हैं, हमें इसको घटाना बहुत ज़रूरी है, हम इसको तब सस्टेक्ट करें, कैसे इलाज करें, जो रिकावर होके घर आ गए हैं, उनको भी बहुत सारी कुली में हैं, तो वो इस जिन्दकी में नॉर्मल कैसे आएं, और COVID-19 सी का फेरंट से टुड़ी जो भी बाल दिया है, तो हम जन्तिक अधी स्रीमित समय के अज़े पर इन सब को टच करेंगे, हमारी आज सबसे बड़ी अज़े हैं, तो जब इस समय इतनी भारी मात्राव में इस चंक्रमार सोसाइटी में थे और इतने सारे लोग हैं, और हम उनको पहचान नहीं सकते, करें और इसमें चार मुद्धे हैं जिसको मैं बहुत जोड़ शोड़ से बताना चाहता हूं और यह हमारे भारत सरकार के मानिय जो सांटिटिफिक एडवाईजर है उन्होंने परसों शाम को इसके बारे में एक आडवाईजरी जाओ है कि अब हम लोगों को मास्क डबल मास्क पहनना है या अंदर एक सर्जीकल मास्क और उपर से एक कपड़े का मास्क वह सोचल डिस्टेंसिंग जो हम अब तक 2 मीटर खे वो एक भाप के रूम में 10 मीटर तर जा सकते हैं और अखास करते हैं अगर आप बंद जगह पे हैं तो वहां पर वह काफी घंटों तक रह सकते हैं और कोई दूसरा व्यक्ति अगर वहां आए तो वह संक्रमित हो सकता है इसी वजह से बंद जगों पर वेंटिलेशन होने की ब अगर संक्रमित है तो उसका जो एरो सॉल मुझ से निकलेगा वह आठ दस मीटर तक पहलेगा और कई घंटों तक रहेगा और अगर किसी घंटी ने उसमें वहां सांस ली तो वह एरो सॉल उसके अंदर जाके उसको संक्रमित पढ़ेगा और इसकी कई एक्जाम्पल्स होई ह है कि जहां पर रही पर लोग एक बोल्ड मीटिंग हुई दस लोगों ने अटक कि तक हैंटी और दस में से आठ संक्रमित हो गए तो यह बहुत बड़ी चीज है कि अगर आप भी बंद कमरों में मीटिंग कर रहे हैं तो उसको बंद नारत में दर्वाजे खिरती खोलते एस मेरे अंदर नहीं जाएंगे तो अगर सबने N95 पहना हुआ है तो मेरे पिचानवे प्रस्यतकन मेरे अंदर नहीं जाएंगे तो हमें जो वाइरस का संक्रमन की मात्रा होगी वह बहुत की कम होगी इससे चांस कम हो जाता है तो इसलिए हम लोग क्या रहे हैं कि जब आप घर के अंदर भी हो अगर आपका कोई बाहर वाला व्यक्तियस आई है तो घर में आप मास्क पहने हैं मीटिंग्स आपकी हो रही है क्योंकि अब एरो सॉल दस मीटर की दूरी तक पहल सकता है और अपको चौती चीज़ा हाथ दोना पिछे कार बिंदू एस्म्टमाटिक लोगों से संक्रमन लोग लिए हैं अब जहां तक सिंटमाटिक लोग आए उनकी बात है कि आप लचण को पटपट वटाने तक उनक करें और टेस्ट रिजल्ट का इंसार ना करें इस बिंदू को भी मैं ठाट करूँगा इसमें घंटियां हमसे कहां पर हो रही हैं हम लोग सब आये बुखार का इंसार करते हैं इतने साल के मुकादे इस साल हमने ये देखा है रोग्यों में तले में खराज होना नाक बहना आखें लाल होना, सर में दर्धोना, बदन में दर्धोना, कमर में दर्धोना, जड़ो में दर्धोना, और मोषिया, वोमिटिंग, वार्टिंग, टाइरिया, हाथ में चकते, राष्च इस siμוץम से ये बुखार शुरू को fragmeरी शुको हो रही है बुखार एक दिन, दो दि तो आप उसको कोविड माने अपने को सबसे पहला आप टेस्टिंग द्वारा लगाए जाने का इंतजार ना करें तो कि वह सकता है धेरी हो जाए और तार पांट दिन का समय लगा तो आप उस तार पांट दिन में लोगों को संक्रमाट पहलाते रहेंगे यह बहुत ही अहम जुन्तु है जिससे हमें संक्रमाट को रोकने में ब एक रैपिड एंटीजन टेस्टिंग है और दूसरी है RT-PCR टेस्टिंग तो मैं बता दू रैपिड एंटीजन टेस्टिंग तो करीब 50% केसे में पॉल्स नेगेटिव हो सकती है और RT-PCR करीब 30% में नेगेटिव पॉल्स नेगेटिव हो सकता है तो यह दो टेस्ट पॉल् नेगेटिव हो सकते हैं यानि कि अगर यह पॉजिटिव हैं तो आपको अपने को आइसोलेट करके कोविड मान के ही ट्रीट करना है यह बहुत एहम बिंदू है तो कि बहुत सारे लोग यह सोचके करें नहीं डायरिया गला खराब यह तो मैंने अचार खालिया था नहीं खाल कर रहे हैं और इसी बज़े से संक्रमण फैल रहा है अब आया कि आपको सिंट्रम से आटी पीसिया रिपोर्ट पॉजिटिव आई या नेगेटिव आई आपने इसको डिसाइड किया कि ओके मैं मानता हूं कि यह कोविड है अब आगे इलाज के से करें यह खुशी की साल में जाना पड़ता है 85-90 प्रतिशत लोग घर में रहकर इलाज कर सकते हैं जब हम घर में रहकर इलाज कहते हैं तो उसका मतलब यह नहीं हुआ कि आप स्वयम का इलाज कर रहे हैं यह इलाज घर पर हुड़ा है डॉक्टर की टेलीपोनिक एडवाइस के द्वारा यह ब कर लेते हैं इसमें बहुत सारे लोग अपना नुक्सान कर रहे अब यह जो घर में रहकर इलाज करने की बात है इसमें हमने एक दो भी चीज़े हैं उनको हमने एक साथ इकठा करके एक मंत्रा या 6 M के रूप में याद करने के लिए उसको हमने प्रेजेंट किया है पहला मं आत्रा है नो मिक्सिंग M1 यानि कि आप अलग हो जाएं जैसा कि मैंने कहा जैसे ही आपको लक्षन शुरू हो आप अपने को अलग कमरे में कर ले जहां प्रेफरेवली अगर बात्रूम है अलग है तो उसका एक्जॉस्ट अन कर दे कमरे का दर्वाजा हमेशा बंद रखें अपना मास पैन के रखें घर में दूसरे लोग मास पैन के रहें और आप टोटली अगले दस बारा दिन बिलकुल अलग कमरे के अंदर रहेंगे घर वालों के साथ मिक्सिंग नहीं करनी ये बहुत एहम बात है अगर वो भोजन वगर आपको दे रहे हैं तो कमरे के बार एक के साथ शेयर ना हो या फिर उनको पानी में उबाल लिया जाए और एक्जास्ट ऑन रखिए आप अपने दरवा देखे खिलकी आजी कोल के रखिए आकि आपका एरोसॉल बाहर की तरफ निकल जाए अगर आपके हवा की बाप बर की तरफ गई तो दूसरों को संक्रमन तो यह तो पहला हुआ नो मिक्सिंग यानि अलब करते हैं दूसरा होता है दवा अब दवा में सबसे जरूरी चीज है बुखार के लिए पहरा सिटा मॉल टैबलेट जो हम कहते हैं कि 500 या शाड़े 600 मिलिग्राम की बोली ये छे गंटे पर लगातार लेते रहे इसके साथ में विटामिन सी, जिंक, लाइन से आप गरम पानी से गारगल्स कर लें दो तीन बार दिन में भाप ले ले और स्टीम ब्रीधिंग एक्सराइज जो मैं आगे आगे आपको बताऊंगा ये तो हुए कुछ अन कंट्रोवर्शियल इन में से किसी भी चीज में कोई कंट्रोवर् हो रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ये देने से थोड़ा बहुत बीमारी को फाइदा होता है, लेकिन ज्यादा तर लोगों का मानना है कि वाइरल डिजीज में इनको देने की कोई सरुवत नहीं है, अखिल भारती आयरुग्यान संक्था ने जो अपनी एक संसूचना जारी की है, उसमें उन्होंने इसके देने के बारे में बिल्कुल मेंशन नहीं किया है, पैवी फ्लू भी इस्तेमाल हो रही है, लेकिन कोई ऐसा डेफिनिट प्रूफ नहीं है कि ये रोगियों को फाइदा दे रही है, तो वो अगर आपके डॉक्टर इंसिस्ट करें, तो आप ले ले, लेकिन मेरे इसाब से इन से आपके आउटकम में कोई फर्थ नहीं पड़ेगा, जो माइल डिजीज है, उसमें पहले 6-7 दिन के अंदर स्टिरॉइड लेना अपने लिए आपत इन्वाइट करना जैसा है, बहुत सारे लोग स्टिरॉइड ले रहे हैं, वो अपना नुकसान कर रहे हैं, और उसी तरह से राप को पतला करने वाली दोली या रेम्डेसिवीर का माइल डिजीज में पहले हफते के अंदर किसी तरह का कोई रोल नहीं है, पहले हफते में सबसे जरूरी है, आप परसिटमॉल ले करके अपना फीवर चीग रखें, वो सबसे तीसरा एम है मीर्स यानि की भोजन, लोग खाना पीना छोड़ देते हैं, जबकि सचाई यह है कि इस समय प्रोटीन वाली डायेट की जरूरत है, नॉन वेच पूड, अंडे, दूद की प्रिपरेशन, सारी गाले और सोया बीन की प्रिपरेशन, ये सारी चीजें प्रोटी पान हर्गिज ना करें, मदिरा सेवन ना करें, किसी अन्य एडिक्शन का इस्तिमाल ना करें, पानी 2-5 लिकर अवश्य लें, ताजे फ्रूट जहां तक हो सकता है खाएं और ताजे फ्रूट का ही रस्पी हैं, जो तैंड जोसे दूते हैं, उनको ना लेगा, बहुत बार एक दू बार में बहुत सारा खाना खाते हैं, जिससे उनका पेट पोल जाता है, Important चीज यह है, हर ए घंठे के बाद आप थोड़ा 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 खाते रहें, जिससे 24 घंटे में आपका Intake तो काफी हो, और पेट को हर गंटे के बाद थोड़ा थोड़ा थो मैं कुछ देटा आपको देना चाहूंगा, जैसा कि मैंने कहा 85 से 90 प्रतिशत रोगी जो है, वो माइल्ड वराइटी के होते हैं, और अगर आप टोटल देखें, तो 100 में से 98.5% व्यक्ती ठीक होकर घर आ जाएंगे, जो डेट है, वो हमारी 1 से 1.5% के बीच में हैं, तो एक अगर आप ये सोचें कि नहीं, मैं तो 98 प्रतिशत में होगा, मैं ठीक हो जाओंगा, मैं ठीक होके रहूंगा, इस टू शेल पास, ये समय भी बुदर जाएगा, सकरात्मक सोच रखें, आप आइसोलेशन में हैं, लेकिन लोगों के संपर्क में फोन पे रहें, आपको अग गंटे में 5-10 मिनट डीधिंग एक्सराइज में करें, रिलाक्सेशन एक्सराइज करें, अगर आप टेंस रहेंगे, पैनिक रहेंगे, बहुत परिशान रहेंगे, आप एडिनलीन, यानि कि जो गंदे हॉर्मोन हैं बोडी में, उनका लेवल बढ़ाएंगे, जिसने हमारी बीवारी सेवियर होने का खत्रा बढ़ जाता है, क्योंकि हमारी इम्मेनिटी कम हो जाती है, तो क्रप्या माइन सेट, यानि सकारात्मक सोच रखें, यह आपको रिकवरी में हेल्प करेंगी, पाँच्वा एम हैं, यह जो साथ दिन आप घर में अपनी होम आइसोलेशन पे करनी है, वो है सापमान, यानि की बुखार, अगर आपका बुखार एक सोटीन, एक सोचार के असपस रह रहा है, प्रोसेन या कोई भी गोली लेने के बाद भी नहीं कम हो रहा है, तो वो एक खतरनाप चीज है, फिर आपको डॉक्टर को संपर्क करना चाहिए, आप ऑक्सी पर दूसरा जो चीज एक मैंने और अगर जिसके पास पाल सॉक्सिमीटर नहीं है, उनके लिए प्रपोस की है, लोग गहरा सांस खीच कर, उसको जितनक गहरा खीच सकते हैं, खीच के रोके, और उसको रोक के रखें, इसको हमारा वीडियो है, जो मैं आपको उसकी ओपनिं तो रोज बेहनत करके थोड़ा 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 बढ़ाएं, अगर ये 30 से उपर है, तो ये एक क्रूड टेस्ट है, आपके पेपर में सब कुछ चीच है, क्योंकि अगर कुछ गड़बन होगी, तो आप 30 सेकिंड तक सांस को रोक नहीं पाएंगे, अगर वो प्रती दिन 2-3-2-3 से पढ़ रहा है, और 30 से उपर हैं, तो इसका मत्रब कीड़ा है, अब कुछ होते हैं पत्रे के लक्षन, तो क्या होती है, अगर थोड़ी बहुत खासी तो हर कोरोना पिशेंट को होती है, लेकिन अगर आपको बहुत ज्यादा एक्सेसिव ख हो रहा है, आपकी सांस पूरने लगी, पस्लियां चल रही है, बहुत तेज सांस पूरने लगी, या आपका सैचुरेशन कम होने लगा, अगर 94 को मिनिमम लेवल मानते हैं, अगर 94 से कम हुआ, इसका मतलब कि आपके लंग से पैट हो रहे हैं, या आपके सांस रोकने का समय स इनको हम खत्रे की घंटी कहते हैं, कि अगर आपका बुखार और आजकर से अगर बुखार आठवे दिन के बाद भी तेज बुखार चल रहा है, तो वो एक खत्रे का दियो सकत है, कि कहीं कुछ गड़बर ना हो, आठवे दिन के बियॉंड बुखार चलना, ऑक्सीजन हैं, ऐसा होने पर आपको होम आइसोलेशन कोड़ तर रुख करना चाहिए, तो हो हमारा last M है, movement to hospital, तो पहला M है, mixing ना करें, अलग हो जाएं, दूसरा M है, medicines, तिसरा M है, meals, चौथा M है, mindset, पाच्वा M है, monitoring, और च्वा M है, movement to hospital, तो ये इस तरह से इन चीजों को अगर आप अपना घर में रहकर डॉक्टर की एक दो बार टेलिफोनिक कंसर्टेशन पर अपना प्रॉपर इलाज कर सकते हैं, अब ये सारी चीजें हमने देशवासियों के साथ खेर करने के लिए, पिछले एक डेड़ महिने में बहुत सारे वीडियो काफी मेहनत करके बनाएं है जो यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे हैं, मैं यहां वीडियो तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन जो उनकी ओपनिंग प्लेट है, वो आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, ताकि आप लोग बार में इनको, तो जो मैंने ये सिक्स मंतराज बताए, इनको हमने इस वीडियो में तरशाया है, COVID-19 के लक्षा, और घर में रहके अपना इलाज, तो ये वीडियो आप देख करके इन सारी बातों के बारे में विस्तित जानकारी ले सकते हैं, उसी तरह से गहरा सांस खीच करके अपने पेफरों को और ज़्यादा सुद्रण कैसे बनाएं, उनमें निमोनिया होने से कैसे रोकें, और अगर निमोनिया होगा, तो सबसे पहले बिना CT scan कराएं भी आपको breath holding time, यानि सांस रोकने का समय, और एक होता है 6 minute walk test, इसमें हम पहले pulse oxygen करतें, फिर हम थोड़ा सा 6 minute walk करतें, और फिर चेक करतें, उसके बाद हमारा oxygen कम तो नहीं हो गया, ये test भी आपको सबसे पहली सूचा देता है, कि फेपडों में कुछ बढ़ बुराएं, तो इन सब चीजों को use करके, समय रहते, आप फेपडों के involvement को कैसे पता कर सके हैं, तो फेपडों को सुचन कैसे बनाएं, फेपडों में निमोनिया होने से कैसे बिचाएं, अगर निमोनिया ह तो उसका सब से पहले कमय रहते जानकारी कैसे करें, यह सारी जानकारी बिच्वित रूप से इस वीडियो में दी गई है, जो भी सोशल में हैं, तीसरा वीडियो है, अगर सब कुछ होने के बाद रूत थी, आपका ऑक्सिजन कम होने लगा, 94 से कम, और आप अब हस्पताल जाने के बाद सुर्वे हैं, तो जब तक आप हस्पताल जाएं, या उससे पहले आप अपने को पेट के बल लिटा सकती, अब पेट के बल लिटाना कोई यह नहीं है कि आप बस मुरे और पेट के बल लेटे हैं, पेट के बल लेटना एक बहुती साइन्टिफिकली का इस्तेमाल किया जाता है, और अमरीका में लोगों ने देखा कि अगर यह पत्धती हम कोविट के पेशेंट्स में बिना वेंटिलेटर के भी जैसे ही ऑक्सीजन गिरें, यूज कर लें, तो 8 से 10 प्रतिशत ऑक्सीजन बढ़ जाती है आदे घंटे के अंदर, यानि आपक से 94 के उपर चले जाओगे, हो सकता है आपको ऑक्सीजन की जरुवती ना पड़े, और अगर पड़े भी तो हो सकता है बहुत कम पड़े, और अगर आपको स्पताल भी गय तब भी आपकी ये वीडियो भी करोणों लोगों ने इसको तेश भर में देखा है और इससे बहु होती है, जो इस वीडियो में दर्शाई गई है, हमारे आज की तारीक में कोरोना गाओं के अंदर जा रहा है, वहाँ थर्ममेटर नहीं होगा, पल्स अक्सीमेटर नहीं होगा, उनके शायद एक कमरे में सब लोग रहते होंगे, तो वहाँ हम आईसोलेशन की बात कैसे करे, बहुत सारी भिन्नताएं हैं ग्रामीड एक हालात में और शेहर के हालात में, ग्रामीड लोग उनी प्रिंसिपल को, 6M प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए, अपने जो उनके पास जो कुछ अवेलिबल है, उससे अपना बचाओ कैसे करें, उसके बारे में बहुत सारे लोगो को और परिवार को ला यानि दवाईयां, ला यानि ले यह साफधानियां और व वक्त रहते अस्पटाल जाएं, हमने इसको नाम दिया बदलाओ के चार कदम ग्रामीड परिवारों के लिए, यह हमारा इस समय वीडियो, हम बहुत सारे social organizations के माध्यम से गामों में भेजने का प्रियास कर रहें, और मैं आप सबसे भी निवेदन करूंगा, कि अगर आप इस वीडियो को गामों ग्रामीड लाइकों में बेज सकें, तो हमारे ग्रामीड भाईयों और बहनों का बहुत फाइदा होगा, साधारन भाशा में इसमें चीज़ें समझाई गई हैं, पॉल्स के मारे में लोगों में बहुत फ्रांतियां हैं, कुछ फ्रांतियां में अभी क्लियर करूँगा, लेकिन उसको भी लोगों तक महुचाने के लिए, हमने COVID-19 और वैक्सिनेशन जानिये हर बैलू, ये वीडियो जारी किया हुआ है, नेबलाइजर एक मशीन है, जो घर-घर म तो उसको कैसे इस्तिमाल करें, उसके बारे में भी हमने एक वीडियो जारी किया हुआ है, तो ये आठ नौ वीडियो हमारे इस समय हैं, जो घर-पर इलाज कैसे करें, बंटिश केके अपने फेफरों को सुद्रन कैसे करें, ऑक्सिजन कम होने की जूरत में, प्रोनिंग करक करें, नेबुलाइजर कैसे यूज करें, ऑक्सिजन सिलिंडर कैसे यूज करें, पीका करण के बारे में जो भ्रहंतियां उसमें क्या करें इन सब चीजों को इस वीडियो में दर्शाया गया है, आप इन वीडियो को शेर कर सकते हैं, तो ये तो था हमारा जो होम पर हस्पताल जाना है, तो सारे moderate और severe patient हस्पताल जाते हैं, उन सूरत में उनको steroids भी दिया जाता है, antibiotics भी दी जाती है, उनको blood thinners भी दिये जाते हैं, लेकिन ये सब चीजे डॉप्टर की निगरानी में hospital के अंदर दी जाती है, तो उनकी विष्टत जानकारी मैं यहां देना कुछित नहीं समझता, फिर आप हस्पताल जाएं, आपका इलाज वहाँ पर होगा, लेकिन मैं बता दूँ कि ये सकारात्मक सोच रखें, आठानवे प्रतिशत से ज्यादा लोग ठीक हो करके घर वापस आ जाएंगे, तो ये त उसके बाद क्या है, तो इस समय ये देखा जा रहा है कि जो moderate, severe patient recover होके घर आ रहे हैं, उनमें से 80-90 प्रतिशत लोगों में कुछ न कुछ न कुछ न कुछ न कुछ दिककतें परसिस कर रही हैं, अब वो शारीरिक समस्याइं हो सकती है, उनको सर में दर्थ परसिस कर रहा है हाती में congestion है, उनको कुछ heart की problem है, उनको पेट में दर्थ, diarrhea या कोई और चीज, किसी को बदन में दर्थ है, कुछी को बहुत ही कमजोरी हो गई है, किसी के muscles कमजोर हो गए हैं, तो अलगलग problem है, उससे जादा जो problem खड़ी हो रही है, वो मानसिक समस्याइं हैं, जब patients इतने दिन तक ICU में रहते हैं, हो सकता है आस्पास होनोंने म्रत्यू देखी हो, इतनी negative चीज हर समय सुनते हैं, तो वापस आने के बाद, क्या हो सकता है परिवार में, दोस्तों के बीच में किसी की म्रत्यू होई हो, तो depression होना, negativity होना, बहुत ज़्यादा पैनिक की situation होना, anxiety होना, भविशिक के बारे में बड़ी निराश्चा जनक सोच, यह सब प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा देखी जा रही है, negative सोच हो जाती है, future के बारे में, depression हो रहा है, mood changes हो रही है, नींद ना आनी की problem हो रही है, तो बड़ी सारी मानसिक समस्याई भी हो रही है, तो बड़ी स discharge होकर घर आने के बाद, 4-6 दिन के बाद, दुबारा वापस असकतार जा रहे हैं, problems की वज़े से, तो मैं इन सबका आपको दो-तीन समाधान बता दू, तो वापस आने के बाद, आपको खान-पान बहुत जरूरी है, जैसा कि मैंने शुरू में बताया, कि आपको high protein diet यही ह वैसी ही high protein diet आपको इस समय भी चाहिए, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि आपको सकारात्मक सोच रखनी है, वही सकारात्मक सोच आपको अभी भी रखनी है, आप सोचिए कि आप कितने किसमत वाले हैं, कि आप हस्पताल में भरती होके, ठीक होके घर आ गए, जब आप घर आप आगे नॉर्मल भी हो जाएंगे, जहां तक मानसिक समस्याओं की problem है, इस समय जैसे शुरू में हमने कहा no mixing, आप अलग होई है, इस समय उस वैप्ती को mixing की जरूवत है, परिवार वालों के प्यार, मुहबत, love and care की जरूवत है, इतना ज्यादा आप लोगों से mix करेंग अपने घबराट को लोगों से share करेंगे, उतना अच्छा होगा, उनकी भी सकारात्मक सोच, आपकी भी सकारात्मक सोच, ये तोनों चीजें मिल करके आपको ठीक करेंगी, oxygen level अपना जरूर मॉनिटर करते रहें, हस्पताल से आने पाद गई हफ्तों तक, तो कि कुछ पेशे जाया नियमित रूप से लें, क्यायाम करें, अपने तो relaxation करें और सकारात्मक सोच रखें, अगर आप अच्छा खाना खाएंगे, सकारात्मक सोच रखेंगे, अपनी मौनेटरिंग करते रहेंगे, जवाय नियमित से रुखित रहेंगे, तो मेरा विश्वास रखेंगे, त लेकिन good news यह है कि ज्यादा तर लोगों में समय बीतने के साथ यह symptoms improve होते जाते हैं, हर दिन पिछले दिन से better होगा, हर हफ्ता पिछले हफ्ते से better होगा, हर महीना पिछले महीने से better होगा, तो आप सकारात्मक सोच रखें, हनपान अच्छा रखें, again smoking, drinking, आपकी immunity कम करके आपकी recovery को slow करेगी, ऐसा ना करें, और अपनी treatment जो भी डॉक्टर ने दी है, उसको नियमित रूप से लेते रहें, बरजिश करना इस समय और ज्यादा जरूरी है, खास कर से जिन लोगों को moderate severe lung involvement हुआ है, आने वाले 6 महीने में जब वो lung का pneumonia heal करेगा, तो कुछ लोगों में वो pneumonia fibrosis में convert होगा, fibrosis क्या होती है, जो fibrosis में ऐसे healing में चीजें shrink कर दी है, तो जब आपका lung भी ऐसे shrink करेगा, तो वो आपके lung capacity को कम करेगा, अब आप इसको कैसे counter कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया, अगर आप गहरा सांस कीच करके रोखोंगे, तो आप lung को balloon की तरह ऐसे प खेला रहे हैं, अगर आपका प्रयास healing से ज़्यादा होगा, तो आपका lung खुल जाएगा, और अगर आपका प्रयास नहीं होगा, तो lung श्रिंक हो जाएगा, तो यह हो सकता है, कि कुछ लोग आज oxygen पे ना हो, लेकिन अगले 6 महिने में जैसे जैसे fibrosis होगी, उनको oxygen की तरीका है, deep breathing, breathing exercises, आपको आप घर में ठीक होके आ गए हैं, 10-15 मिनट सुबह करिए, 10-15 मिनट शाम को करिए, अगर आपने deep breathing exercise करके अपना breath holding time, क्यानि सांस लोगने का समय, 30-35 से उपर करा लिया, तो मेरा विश्मास मानिये, इसी तरह की fibrosis आपको परिशान नहीं कर सकती, यह बहुत ही सशक्त message है, important message है, नहीं तो आप से 6 महिने के बाद बहुत सारे लोगों को oxygen की जरूवर और चाती की परिशानिया होने वाली हैं, और इन सब को परचिश करके रोखा जा सकता है, तो यह ता कैसे निकवर होकर normalize, अब आखरी बिंदू मैं 5 मिनट में टच करू हम 100% चूफ हो जाती है, तो ठीका एक पहरी चीज तो यह है कि ठीका मरीज को नहीं दिया जाता, ठीका Normal लोगों को दिया जाता है, अर टीका में हम बाइरस का पूरा का पूरा जिसको मार दिया गया होता है, या उसके शरीर का कोई हिस्सा जो है, उसको निकाल करके हम करते हैं और उससे हमारी body antibodies बनाती है और वो antibody वविश में हमको उस virus के संक्रमन से रोपते हैं जब वायरास हमारे शरीर में जाता हैं अगर antibodies होती हैं तो virus उसको अंदर to attack नहीं करता तो यह होता है purpose injection का करण का हमारे बॉडी को इम्मुनिटी डबलप करना एंटी बॉडी बनाते हैं पहली डोस हमारे बॉडी में इस प्रक्रिया की शुरुवास करती है वो उसको कुछ लेवल से ले जाती है लेकिन उसके बाद हम डिफरेंट पीरियड ऑफ गैप के बाद दूसरी डोस देते ह हैं तो यह हुए टीका क्यों ले और टीका कैसे काम करता है हमारे देश में कोवी शील्ड तो वैक्सीन यह दो वैक्सीन देश के अंदर बन रही है और स्पुट्निक वैक्सीन को चंद दिनों के अंदर अवेलेबल हो जाएगा को वैक्सीन कोवी शील्ड दोनों बहुत है उसके साथ से हमें थीं से चार महीने का रहे से रहे बारा से सोलह हाथे का यह पहली और दूसरी डोस के बीक कटिया है मैं cancer का इलाज करा चुका हूं मुरा operation हो चुका है body में कहीं भी कितनी भी आपको बीमारियां क्यों नहों अगर आपके मन में एक भी भांती है तो उसका एक जवाब है कि आप vaccine लगवाई क्यों आपने देखा होगा कि बार-बार यह बात हो रही है कि जिन लोगों को यह co-morbidities हैं वो मोटे हैं उनको diabetes है, hypertension है, heart disease है, cancer है, steroids पे हैं और अलग बीमारिया है इनको corona होने का chance ज्यादा है और corona होने की सूरत में उनकी म्रस्री होने का chance ज्यादा है तो आप लोगों की जरूर vaccine द्वारा protection की दूसरी population से ज्यादा है और आपको फाइदा दूसरी population स से ज्यादा होगा, तो किसी भी बीमारी की अगर आपको भ्रांती हो कि हम vaccine ले या ना ले उसका एक जवाब है ले, आज के नियम के अनुशार 18 साल से कम के बच्चे रड़ बती महिलाएं, सिर्फ ये दो groups ऐसे हैं जो अभी भी इस वितिका करण से बाहर है, आने वाले इन दिन पहले जो modified guidelines आई हैं उसमें lactating mothers में इसको allowed कर दिया गया, बहुत से लोग सवाल पूछते हैं blood thinner का, कि blood thinners पे हम stent पढ़ा है, तो मेरा answer है blood thinners वाले आराम से vaccine को ले, किसी को 18 साल से कम pregnant ladies, और अगर आप hemophilia बीमारी से संद्रमित हैं, तो आपको पहले उसका control करना ह तो कि उसके injection लगने पर leading हो सकती है, उसके अलावा सब लोग vaccine ले सकते हैं, एक सवाल कि हमको COVID हुआ, अब हम vaccine कब लगवा सकते हैं, जो भारत सरकार की latest guidelines हैं, उसके अमसार आप 3 महिने के बाद लगवाएं, तो कि COVID होने के बाद जो antibodies बनती हैं, वो हमें कम से कम 3 महिने तक protection देती हैं, तो current recommendations हैं कि 3 महिने के बाद लगवाएं, आपने पहली dose लगवानी, उसके बाद आपको हो गया, पहली dose के बाद आपको COVID हो गया, तो आप COVID होने के 3 महिने के बाद second dose लगवाएं, इंच में gap हो सकता है, को vaccine की सूरत में बढ़ जाएगा, लेकिन फिर भी आपको लगवाना जरूर है, और आप 3 महिने के बाद लगवाएं, COVID आपने लगवाई, पीच में COVID हो गया, आप 3 महिने के बाद लगवाएं, एक बहुत important बिंदू है कि दोनों vaccine की dose लगाने के दो अपते के बाद आपका protection आता है, लेकिन ये protection 70-80% होता है, 100% नहीं होता, यानि कि 25-35% लोगों को फिर भी corona हो सकता है, हम लोग ये मानते हैं कि ये mild disease होती है, और इसमें serious problems और deaths नहीं होती थी, लेकिन मैं आपसे share करना चाहूंगा कि पिछले 6 हफते में कुछ doctors, nurses, पत्रकार और frontline workers, जो दोनों vaccine ले चुके थे, उनकी भी म्रत्यू हुई है, तो ये जो म्रत करने तक सोचते कि 100 प्रतिशत है, 100 प्रतिशत बचाओ नहीं है, लेकिन फिर भी very high level of protection from death, from ICU, from ventilator and from severe disease है, mild disease mostly होती है, इसलिए कुल मिलाकर message ये है, कि शीकराती शेगर vaccine लगवाएं, दोनों doses same vaccine की होना चाहिए, उसको mix नहीं करते हैं, बाकी लोग पुछते हैं, ये better है कि जोनों अच्छी हैं, और जब सुटनिक आजाएं, तो वो भी अच्छी है, आपके शहर में जो भी मिल रही है, शीक राती शीगर उसको लगवाएं, एक बात ध्यान रखिएगा, कि चुकि vaccine लगवाने के बाद भी हमारा protection 100 प्रतिशत नहीं है, इसलिए COVID संयम, यानि कि मास पहना, दूरी रखना, कमरों में इकठे ना होना, और हैंड हाईजीन, ये COVID संयम vaccine लगने के बाद भी 100 प्रतिशत चलेगा, उसको हम बंद नहीं कर सकते, करप्या COVID vaccine लगवाने के बाद अपने को बिल्फुल ये कि मैं तो अब हन्मान जी बन गया, अब तो मुझे COVID छोई न नहीं सकता, ये गल्ती ना करें, आप अपना नुकसान करेंगे, अब आखरी बिंदू, बहुत से लोगों ने मुझे मैसेज बिजा है कि मैं ब्लैक फंगस के बारे में भी बात करूँ, वैसे तो नोटिफाइड डिजीज है, हमें कहां गया है कि हम उसके पारे में ना आख लेकिन मैं चुकि ऑफिशेल्स से बात कर रहा हूं, इसलिए मैं उसको आप से शेयर कर लूँगा, ये ब्लैक नहीं होता, ये एक फंगस है जो हवा में होता है, और हम सब की सांस में ये अंदर जाता है, लेकिन जब व्यक्ति की इम्मिनिटी कम हो जाती है, तो ये व्यक्त होगी, तो ये पंगस मेरे शरीर में चड़ करता है, तो ये जो कोमिट के पेशेंट है, इनकी डाइबिटी बहुत खराब है, इनको भारी मातरा में बहुत लंबे पीरियड साच स्टिरोइट्स दिये गए हैं, इसलिए मैंने कहा था बार बार कि पहले हक्ते में लोग स्ट स्टिरोइट्स मिलके आपकी इमिनिटी कम करते हैं, और वो फंगस पर आपके नाख में जाके पैट जाता है, साइनस में जाता है, आख में जाता है, ब्रेन में जाता है, और उसकी बहुत आई मोटालिटी है, दूसरा एक और फंगस अब दिख रहा है, जो वाइट समय में अनगल फंगस आएंगे, खुल मिला के, मेसेज यह है कि अगर हम अपनी इमिनिटी पीप रखेंगे, अगर हम स्टिरोइट्स का मिस्यूज नहीं करेंगे, डाइबिटीज को कंट्रोल रखेंगे, तो हमारी इमिनिटी ठीक रहेगी, और यह फंगल इंफेक्शन आन संक्रमन का हाल है, उसमें हम सब की सबसे बड़ी जो ड्यूटी है, वो है इस संक्रमन की साइक्ल को रूखना, और जैसा कि मैंने कहा, उसके लिए हमारा कोविट स्यूम, यानि कि मास्क पहनना धंग से, मैंने देखा हैं, बहुत से लोग मास्क डालते हैं, वो मास्क उनके जर्दन में ऐसे लटका रहता है, उससे कोई फाइदा नहीं है, हमारी ना, हमारा मूँ और थोड़ी पूरी तरह से कवर होना चाहिए, ताकि जितनी भी सांस जाए, वो मास्क के थ्रू जाए, अगर साइट से ये ढिला है, और साइट से या उपर से नाक खुली है, तो उस से बचने का बहुत नाम बार्ण तरीका है, और उसके साथ साथ तीका करण बहुत इफेक्टिव तरीका है, हम एक तरफ तो COVID संयम बचते, दूसरे तरफ शीग, घाती शीग्र अपने को तीका लगवाएं, अपने साथ वालों को, परिवार वालों को, मौले वालों को, माने COVID संयम आपको उसके बाद भी बरतना पड़ेगा, यह मैं आपको मेसेज देना चाहता था, जो वीडियो मैंने आपको सब अभी उनकी खाली ओपनिंग प्लेट्स दिखाई है, यह हमारी YouTube चैनल है, DR. अर्विल कुमार नाम से, DR. अर्विल कुमार नाम से पूरी चैनल ह यह सारे के सारे वीडियो, जो छे मंत्रा हैं, होम मैनेजमेंट के, बीटिंग एकसराइज, प्रोनिंग करना, ग्रामीर लोगों के लिए जो इलाज करना है, और पल्स ऑक्सिमीटर यूज करना, सिलिंडर यूज करना, नेबॉलाइजर यूज करना, और कल सुबह एक और हम अपलोड करेंगे, ऑक्सिजनेटर को घर में कैसे यूज करें, यह सारे के सारे वीडियो प्री डाउनलोड के लिए हमारी अरविद कुमार करके यूट्यूब चैनल पर है, तोशल मीडिया पर भी ये वीडियो घूम रहे हैं, हम इनको आपके साथ शेयर करने के लिए भी स रहर्ष तयार हैं, इनको अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो आपके सभी भ्रांदियों का समाधान हो जाएगा, अंत मैं फिर एक बार मैं मानिये जैन साब का बहुत-बहुत धन्यवाद करूँगा, स्वास्थ हाउसिंग और अर्बन डबला मिनिस्टी का धन्यवाद कर आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद कर देखेंगे, अगर आप के पास समय हो तो वह जवाब देखेंगे, मेरे पास समय है, सर एक तो उसमें कोजी है, कि आउट स्टेशन ट्रेवलिंग के लिए हमें क्या का प्रिकॉशन रखने चाहिए, देखें, आउट स्टेशन ट्रेवल करें, मैं अभी यह कहूँगा कि इस समय जो संक्रमान का हालात है, मैं सब को यह कहता हूँ कि यह ऐसा समय है, जहां हम सब को अपने अपने घरों के अंदर लॉप करके रखने की जरूवत है, केवल अवाइडिबल सर्कॉंसेंसेंसेंसे आप लोग जैसे अपनी ब्यूटी पर हैं, ऐसी सूरत में ही जाएं, इसके अलावा किसी भी फन एक्टिविटी या किसी भी अवाइडिबल एक्टिविटी के लिए, इंट्रा सिटी, इंटर सिटी, इंटर कंट्री, किसी तरह की ट्रैवल इस समय ना करें, ना तो यह आप के लिए सेफ है, ना यह दूसरों के लिए सेफ है, जैसा मैंने कहा, बहुत भारी संख्या में लोग एस्म्टमैटिक होते हैं, लेकिन वो इंट्श होते हैं, आपको नहीं पता, आप दूसरों को संक्रमार दे रहे होंगे, दूसरे आपको दे रहे होंगे, तो मेरी सला है, कि जब तक हमारी जो ये cases की संख्या है ये बिलकुल एक सीमित सीमा के अंदर नहीं आ जाती साड़े तीन लाग case per day मरलब दुनिया के 50% cases हमारे हैं हो रहे हैं ये बहुत भारी नंबर है मैं इस समय travel से avoid करने की सलाह दुनगा करने का जो सबसे अच्छा तरीका है वह एक तो है कि सही सूचना हमें एंग्जाइटी क्यों होती है आफ्टर आल हम लोग viral fever, flu हर साल हर व्यक्ति को एक या दो बार साल में होता है लेकिन कभी भी flu में आपने किसी को इतने blood test CT scan कराते हुए देखा नहीं देखा होगा कभी anxiety हुई नहीं हुई क्योंकि उस समय लोगों को होता है और लोग ठीक हो जाते हैं इसमें हम लोग सुनते हैं आज इसकी म्रत्यू हो गई तो हम सब को डर है severe disease का lung involvement का म्रत्यू का मैंने आपको उसके लिए bigger दी कि 98 प्रतिशत से ऊपर लोग ठीक हो जाएंगे 1.5% लोगों की death होती है तो और वो भी उसका भी मैंने आपको बता दिया कि अगर आप mild disease हो तो कैसे करें तो अगर आपको सही सूचना मिल गई मैं आपके साजा करता हूं कि सैक्रों लोगों ने मुझे जगे जगे Facebook पे और और जगे जाके यह कहा है हम बहुत टेंस थे हम में बहुत anxiety थी लेकिन यह six mantra वाला वीडियो सुनने के बाद हमारी anxiety बहुत कम हो गई तो सही सूचना मिलने से anxiety बहुत अर्फर कम हो जाती है जो भी आपकी anxiety है उसको लोगों के साथ share करें आपने को खाली बैठ के टीवी देखने या डेगेटिव सोच की जगे किसी काम में लगाईए पैंटिंग करिए पढ़ना करिए म्यूजिक सुनिए फुजा पाट करिए कुछ पोएम यह देखिए जो भी आपकी होबी है उसके अनुसार isolation में अपने कमरे में बंद रहते हुए अपने को अगर आप बिजी रखेंगे और सही सूच ना देंगे एंग्जाइटी कम हो जाएगी और WhatsApp University की बातों पर विश्वास ना करें अगर आपका अस्थमा माइल्ड है तो आप जो भी उसके लिए दवाईया इन्हेलर बगारा पहले लेते थे उसको कॉरोना के आइसोलेशन के दौरान भी आप नियमित रूप से लेते रहें आपको कोई चेंज करने की जरुवत नहीं है केवल आपको जो मैंने निगरानी वाले बिंदू बताए थे उन निगरानी वाले बिंदूओं को आपको थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देख करके उनको देखने क एक यूजर में पूछा है कि इस वेव में यंग परसन जितने हैं ताइंग जो परसंटेज है वो उनका काफी ज्यादा है ऐसा क्यों जी जो वाइरस है इसकी अपनी एक नेचर होता है लास्ट येर इस वाइरस ने सबसे ज्यादा जो 60 प्लस पॉपुलेशन थी आसकर से ज यंग लोग पिछले साल बहुत कम एफेक्ट हुए थे इस बार maximum involvement और maximum death दोनों ही चीजें 30 से 49 की age group में सबसे ज्यादा हुई है एक तो कारण ये है कि जो हमारा 45 प्लस population है आसकर से जिनको comorbidities है उनका एक significant तबका जो है वो vaccinate हो चुका है और वो कहीं न कहीं पिछले साल क कि यह सूचना थी कि पचास साल के उम्र के जादा लोगों में एक कोरोना जादा है उससे डरे हुए थे और उन्होंने अपको अपने को घर में बंद रखा जबकि जो यह 30 से 50 की जो population थी इसको last year बिल्कुल involvement नहीं हुआ था वो शायद इस गलता भी में नहीं हमाय तो उनका exposure सबसे ज्यादा हुआ unvaccinated excessive exposure पार्टियां meeting करना socializing यह सब कुछ भी यही age group ज्यादा करता है तो no vaccination and more exposure कुछ चीज ने इस group को ज्यादा effect किया और जब effect ज्यादा किया तो naturally deaths भी उतनी होती है क्योंकि total involvement का 1.5 के percent के आसफास death होता है तो अगर आपके 30 से 50 की उमर के लोग mostly involved है तो फिर deaths भी mostly इसी group में होंगी और ऐसा fear किया जाता है कि अब हमारी 18 से उपर की population vaccinate हो रही है बच्चे हमारे अभी भी unvaccinated है तो इस इसी लिए यह डर है कि जो तीसरी वेव आई की उसमें कहीं बच्चे ज्यादा ना affect हो और इसी लिए इस समय बच्चों के टीका करण को जल्दी से जल्दी टेस्ट करके अप्रूब किया जाने पर जोडिया जा रहा है आकि उनको भी vaccinate किया जा सब्सक्राइग एक इस स्वेलर सेंटम्स ऑन टेली कंसल्टिंग वाट इस बेस्ट एडवाइज और इस पेशेंट प्रोनिंग प्रोनिक एक्यूट साइनोसिटिस एड लुक्रो माइटकोटिक ओके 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 मैं समझ गया इनका क्वेश्चन यह यह कह रहे हैं म्यूकर माइकोसिस में व्यक्त लगता है तो यह प्राणॉम्ब्क स्वेश्चन आथ्यूमर के और यह सिम्टम इखते ही साइनोसाइटिस में भी होते हैं थैकि साइनुसाइटिस तो किसी को भी हो सकती हैं दनल्दों को होगा जिसको COVID हुआ है जिसको disproportion डाइविटीज है इसको बहुत-भारी डोजित में स्टिरॉइट्स मिले हैं और जो काफी समय तक ICU में रहके oxygen लेकर आया है तो अगर आप उस category में हैं और आपको नाक में कोई भी symptoms हो रहे हैं तो advice है कि आप जाके अपने नाक का स्वाप टेस्ट कराएं ताकि म्यूकर माइको सुरूल आउट किया जा सके इसको आप sinusitis मान करके ignore और ना करें इसमें एक question और है अगर मान लीजे जो डो डोज लगनी है वैक्सीन की अगर किसी ने पहले पर वी शीड लगवाई है तो क्या वह सेकंड वैक्सीन की लगवादा है मैंने यह मैंने यह बताया था कि आप vaccines को mix नहीं कर सकते जिसकी एक वैक्सीन लगी है दोनों तो सेम वैक्सीन की लगवादा था कि आपका सेशन से हमनों काफी कुछ अच्छी बाते पता चली इसी के ज़र हमारे यूजर्स और 100 स्मार्टीज के जो मिनिस्विल कमिशनर्स हैं और सी योज हैं वो भी कनेक्टेड रहे हैं उनको भी काफी कुछ इस बारे में पता चला अन्निवाद देना चाहूंगा इवन हमारे मान्य महापोड़ जी का और हमारे सीयो सरका तथा शहरी विकास मंत्राले की टीम का जिनके सहयोग से यह और आगरा की जनता को और स्मार्ट सिटीज को कोविट से लेटेट बहुत सारी नई चीज़ें पता चली और वह ब्रांति अगर किसी यूजर को आपके चैनल के साथ साथ अगर देखना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक के आईडी पर यूट्यूब के आईडी पर भी देख सकते हैं इसी के साथ मैं सभी पूरी टीम को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आप लोहों का इमती समय हम लोगों ने लिया डॉक्टर अर्विन का और डॉक्टर बिलाल का जो उन्होंने अपने इंपोर्टेंट इडूल मैसे इसको और जनता की बहतरी के लिए नई ने उपाए बता है तो अब आप इसको अंत करें इससे पहले मैं अपने कॉलीग डॉक्टर बिलाल लंग केर फांडेशन और मेदान्ता हॉस्पिल प्रफिशिल्स का स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट आगरा के और बाकी स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के सभी अधिकारियों का और आगरा शहर क जो मानिय महापौर और CEO और बाकी लोग जोड़े उन सब का धन्यबाद और आप सब लोग जिनों ने अपने प्रयासों से इस प्रोजेक्ट को सफ़त बनवाया मैं आप सब का तहे दिल से धन्यबाद करता हूं कि आपने इस प्रोजेक्ट को हमारी रिप्रेस पे आगे तो अब हम सेशन को कंक्लूड करते हैं और अगर कुछी भी सायता की जर्यवत होगी तो हमारी टीम या हमारी इसने भी लिसनर्स हैं वह आप से कॉन्टेक्ट करेंगे